बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में एक गरीब लड़का रहता था जिसका नाम रमेश था। रमेश बहुत ईमानदार और मेहनती था, लेकिन वह बहुत गरीब था। वह जंगल में लकड़ियां इकट्ठा करने गया ताकि उन्हें बेच सके और कुछ पैसे कमा सके। जंगल में चलते चलते उसे एक चमचमाती थैली मिली जिसमें सोने के सिक्के भरे थे। रमेश ने पहले कभी इतने पैसे नहीं देखे थे। वह थैली उठाकर गांव की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसके मन में कई विचार आए। वह सोचने लगा,
अगर मैं इन पैसों को रख लूं तो मेरी गरीबी दूर हो सकती है। मैं अच्छा खाना खा सकता हूँ, नए कपड़े पहन सकता हूँ।
लेकिन फिर उसने सोचा,
पैसे मेरे नहीं हैं, किसी और के हैं। मुझे इसे लौटाना चाहिए।
रमेश गांव पहुंचते ही मुखिया के पास गया और उसे सारी बात बताई। मुखिया ने रमेश की ईमानदारी से बहुत प्रभावित होकर उसकी तारीफ की और उसे पुरस्कार देने का वादा किया। तभी एक अमीर आदमी वहां आया और कहा कि वह थैली उसी की है। रमेश ने तुरंत वह थैली उसे लौटा दी। उस अमीर आदमी ने रमेश की ईमानदारी से खुश होकर उसे कुछ पैसे दिए और कहा, जैसे ईमानदार लोग इस दुनिया में बहुत कम होते हैं। तुमने मुझे बहुत बड़ी मुसीबत से बचा लिया।